आज की इस कच्छा में हम वर्ग के कुछ रोचक प्रतिरूप की चर्चा करेंगे पहला है विसम संख्याओं का जोड आए देखते हैं एक बराबर एक अर्थात ये एक का वर्ग अब यहां देखते हैं एक जोड तीन ये आगया हमारा चार अर्थात ये दो का वर्ग एक जोड तीन जोड पाँच तो ये हो गया नो अर्थात तीन का वर्ग और एक लेते हैं एक जोड तीन जोड पाँच जोड साथ अर्थात सुल बराबर चार का वर्ग तो इसे हम गौर से देखेंगे अगर सर्फ एक था तो एक का वर्ग हो गया अब यहां ये दो विशम संख्या ले रहे हैं लगातार दो विशम संख्या हैं एक जोड तीन तो ये दो का वर्ग हो गया अब लगातार तीन विशम संख्याओं को ले रहे हैं तो ये तीन का वर्ग हो गया अब लगातार चार विशम संख्याएं एक से ले के साथ तक ये ले रहे हैं तो इसका जो जोड हो रहा है, ये हो जा रहा है चार का वर्क, तो इस पैटन को हम देख रहे हैं, ये क्या पैटन बता रहा है हमें, एक और देखते हैं, और और इस परस्ट हो जाएगा, एक जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ साथ जोड़ नौ इसे भी जोड़ते हैं एक तीन चार पाँच नौ साथ सुल्ला नौ पच्छीस और ये हो गया पाँच का वर तो इस परतिरूप को जो हम देख रहे हैं ये पैटर्ण को जो हम देख रहे हैं इसका अर्थ क्या हो गया 1 प्लास 3 प्लास 5 प्लास 7 प्लास n विसम संख्याएं अगर हम जोडते हैं n विसम संख्याओं को तो ये हो जाता है n का स्क्वाइर इन सारे में हम देखे हैं तो इस तरह से यहां तक हमने 5 विसम संख्याएं लगातार विसम संख्याओं को लिया था अगर इसी तरह माल दीजे हम 7 विसम संख्याओं को लगातार विशम संख्याओं को जोडेंगे तो कितना आ जाएगा इन के जगह साथ रखेंगे तो साथ का वर्ग हो जाएगा उन्चास तो ये एक प्रतिरूप हमें मिल गया कि लगातार विसम संख्याओं को जो जोडते हैं वो जितनी संख्याएं है उसका वर्ग हो जाता है हमारा अगला प्रतिरूप है विसम संख्याओं के वर्ग दुक्रमागत संख्याओं के योग के रूप में तो आएक कुछ विसम संख्याओं के वर्ग के इस प्रतिरूप को देखते हैं तीन का वर्ग ये कितना होता है नौ और नौ को हम लिख सकते हैं चार जोड पांच अब एक अगला विशम संख्या का वर्ग लेखते हैं पांच का वर्ग तो ये हो गया पच्चीस और इसे हम लिख सकते हैं 12 जोड 13 तीसरा लेते हैं साथ का स्क्वाइर साथ का वर्ग तो ये हुआ उन्चास तो ये होगा 24 जोड 25 एक और लेते हैं ग्यारा कवर्ग तो ये ग्यारा कवर्ग होता है 121 इसे हम परदर्शित कर सकते हैं तो हम लोग देख रहे हैं कि विसम संख्याओं का वर्ग दो क्रमागत संख्याओं के योग के रूप में हम परदर्शित कर सकते हैं या दिखा सकते हैं अब आप कहींगे कि यह मैंने इतने जल्दी 60 जोड 61 कैसे लिख दिया 121 का तो मैं इसका ट्रिक बता रहा हूं आप क्या करें यह जो वर्ग संख्याओं हैं इस वर्ग संख्याओं में से वर्ग संख्याओं में से एक घटा दीजे 121 से घटा दीए 120 आ गया अब इसको दो से भाग दे दीजिए इसको दो से भाग दे दीजिए तो अब कितना आ जाएगा अब आ जाएगा 60 तो 121 को हम लोग 60 और इसमें एक और जोड़ेंगे 61 के रूप में दिखा रहे हैं इसी तरह से 49 में से एक घटा दीजे 48 और 48 का आधा हो जाएगा 24 और फिर अगे इस संख्या हो जाएगी 25 तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि कि सभी विशम संख्याओं को हम दो क्रमागत संख्याओं के योग के रूप में दिखा सकते हैं हमारा अगला प्रतिरूप है दो क्रमागत विशम संख्याओं का गुननफल तो हम दो क्रमागत विशम संख्या लेखते हैं एक गुना तीन अब देखे एक को हम लिख सकते हैं दो घटाओं एक और तीन को लिख सकते हैं दो जोड एक तो ये क्या हो जाएगा दो कवर घटाओं एक एक कवर यानि एक हमने साथमें क्लास में पढ़ा है ए प्लस बी इन्टू ए माइनस बी स्केल टू ए स्क्वार माइनस बी स्क्वार इसी आइडेंटिटी पर ये ये आधारित है तो दो का वर्ग अर्था चार घटाओं एक ब्राबर तीन तो यहां एक गुना तीन भी करेंगे तो हमारा तीन आएगा दूसरा युगम लेखते हैं तीन गुने पांच तो तीन को हम लिख सकते हैं चार घटाओं एक और पांच को चार जोड़ एक तो यहां फिर हो जाएगा वैसे ही चार कवर घटाओं एक यानि ये पंद्रा अब तीसरा एक और युगम देखते हैं पांच गुना साथ तो प तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जब दो क्रमागत विसम संख्याओं का हम गुना कर रहे हैं, तो जो गुननफल होता है, वह क्या होता है? इन दोनों विसम संख्याओं के बीच के सम संख्या के वर्ग से एक कम. इसे सब्दों में लिखते हैं, दो क्रमागत विसम संख्याओं, कागुननफल, उनके बीच के सम संख्या के वर्ग से एक कम होती है, हमारा अगला प्रति रूप है, दो क्रमागत सम संख्याओं का गुननफल, आएए हम सम संख्याओं के ग्रमागत युग्म को देखते हैं, दो गुना चार, तो इस दो को हम लिख सकते हैं, तीन घटाओं एक, और चार को लिख सकते हैं, तीन जोड एक, तो यह हमारा हो जाएगा, तीन का वर घटाओं एक, यानि आठ, अब एक और लेते हैं, छे गुना आठ, तो छे को हम लिख सकते हैं, साथ घटाओं एक, और इसे साथ जोड एक, तो यह हो जाएगा, साथ का वर घटाओं एक, तो यह एक और लेते हैं, आठ गुना दस, तो आठ को हम लिखेंगे, नौ घटाओं एक, इसे लिखेंगे, दस को नौ जोड एक, तो यह हमारा हो जाएगा, नौ का वर घटाओं एक, बराबर, असी, तो यहां क्या हम देख रहे हैं, कि, जब दो क्रमागत समसंख्याओं का हम गुननफल करते हैं, तो जो गुननफल होता है, वह बराबर होता है, इन दो समसंख्याओं के बीच के विशम संख्या के वर्ग से एक कम, है ना कितना आस्यर्जनक या रोचक परती रूप, आएए इससे सब्दों में लिखते हैं, दो क्रमागत समसंख्याओं का गुननफल उनके बीच के विशम संख्या के वर्ग से एक कम होता है, हमारा अगला प्रती रूप है, दो क्रमागत वर्ग संख्याओं के बीच, की संख्याओं जो वर्ग संख्या नहीं है, तो आएए देखते हैं सुधारणों की सहता से, एक संख्या हम रहे हैं, तीन और तीन का वर्ग होगा हमारा नौ, दूसरी संख्या है हमारी है चार, और चार का वर्ग होगा सुल्ग, अब इस नौ और सुल्ग के बीच में, की जो संख्याओं हैं, निस्चित रूप से वो वर्ग संख्याओं नहीं है, क्योंकि ये प्राकृत संख्या लगातार है, तीन के बाद चार, इनके बीच कोई प्राकृत संख्या नहीं है, तो इनके बीच, नौ और सुल्ग के बीच कोई वर्ग संख्या भी नहीं होगी, 14 और 15 तो गिनते हैं कितनी हो जाती हैं संख्याएं एक दो तीन चार पांट छे एक और उधारन लेते हैं 4 का वर्ग 16 और 5 का वर्ग 25 तो इस 16 और 25 के बीच कौन-कौन सी संख्याएं हैं यह वर्ग संख्या नहीं है 17 18 19 20 21 22 23 24 इसको गिनते हैं कितनी संख्याएं हैं एक दो तेन चार पांट छे साथ आठ तब एक रोचक प्रतिरूप को हम देखते हैं कि अगर हम दो क्रमागत संख्याओं के बीच के वर्ग के बीच दो क्रमागत संख्याओं के वर्ग के बीच हम जानना चाहते हैं कि कितनी संख्याओं होंगी जो वर्ग संख्या नहीं है तो इससे एक प्रतिरूप हमें मिल रहा है देखी ये 3 था और 4 था तो इनके बीच जो 9 और 6 के बीच जो संख्याओं आ रही है ये 6 आरी है और यहां 4 का वर्ठा और 5 का वर्ठा तो यह 16 और 25 के बीज जो संख्याएं आ रही है यह 8 आ रही है अर्थात यह कितनी संख्याएं है इनकी संख्या कितनी है इनकी संख्या 3 गुना 2 और इनकी संख्या 4 गुना 2 या 2 गुना 3 कहेंगे और इसे 2 गुना 4 तो ये कितनी संख्याएं हो सकते हैं हम आराम से निकाल सकते हैं 2N संख्याएं जहां N क्या है ये पहले वाली संख्या है अगर हम यहां 3 देंगे तो ये 3 दुना 6 हो जाएगी और यहां 4 रखेंगे तो 4 दुना 8 यानि चार के वर्ग और पांच के वर्ग के बीच जो संख्याएं होंगी वो आठ होंगी। इसी तरह से हम अन्य दो क्रमागत वर्ग संख्याओं के बीच की संख्याओं को निकाल सकते हैं। हमारा अगला जो रोचक प्रतिरूप है वर्ग से संबंधित वह है दो क्रमागत त्रिकोनिय संख्याओं के योग। यह हम लोग देख रहे हैं, त्रिकोनिय संख्याएं हैं, एक, तीन, छो, दस, और पंदर, इन्हें त्रिकोनिय संख्याएं करते हैं, क्योंकि देखिए यह त्रिकोन बन रहा है, एक ट्रेंगल बन रहा है, तो अगर हम इन्हें त्रिकोनिय संख्याएं को जोड़ते हैं, एक प्लस तीन, एक जोड तीन, तो यह आता है चार, तो यह क्या है, एक वर्ग संख्या है, इसी तरह से 3 और 6 को जोड़ते हैं तो यह आता है 9 अर्था 3 का वर्ग 6 और 10 को जोड़ेंगे तो आता है 16 अर्था 4 का वर्ग और अगर 10 और 15 को जोड़ते हैं तो यह 25 होता है अर्था 5 का वर्ग तो हम लोग देख रहे हैं कि दो त्रिकोनिय संख्याओं को जोड़ते हैं तो यह एक वर्ग संख्या बन जाती है यह है त्रिकोनिय संख्याओं से बने कुछ वर्ग तो यह पहला त्रिकोनिय संख्या हम देख रहे हैं त्रिकोन है एक दो तीन चार पांच छे यह है छे दूसरा लाल रंग में त्रिकोन है यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो यह हो जा रहा है हमारा अब दूसरा जो वर्ग है यह देखिए यह एक है और यह दूसरा जो त्रिकोन है यह तीन अर्थाती हो गया चार यह दो का वर्ग है अब ये तीसरा देख रहे हैं तीन जोड ये देखिए एक दो तीन चार पांट छे अर्थात ये हो गया नो तीन का वर्ड